हेलो स्टुडेंस, वेलकम बैक, जतीन केमेस्ट्री चनल मा तमारू स्वागत छे, मारू नाम छे जतीन पिपल्या, आपड़े भणी रहिया चीए, केमिकल काइनेटिक्स आजे आपड़े केमिकल काइनेटिक्स नो ओगनिस्मो लेक्चर आवी चुकिया चीए, अने एमा आपड़े हाई लेवल ना MCQ ने आगडवधारवाना चीए, अने आजे हाई लेवल ना MCQ नो आ छेल्लो लेक्चर रह से कंटीन्यू त्रण लेक्चर थी आपड़े, खुबज अलग रितना MCQ नवी नवी ट्रिक्स साथे सिखता आविया चीए, जे तमने जेडवली ने नीट नी अंदर खुबज मदद रूप्था से तो चलो सरू करिये आजनो आ ओगनिस्मो लेक्चर चलो सरू आतमा, आतमारी सामे एक 6 MCQ बराबर इने समझवानो प्रहेत्न करो औने गणो बराबर रिते, के भी रिते येनो जवाब आव से ट्राई करो चलो सुन लेक्चर बे जुदा जुदा सहियो जनो छे P औने Q पी नो टीवन हाफ हापी दिदेवलो छे 5 सेकेंड औने Q नो टीवन हाफ 15 सेकेंड छे जो प्रारंब माँ चलो आ आगत्यनो छे जो प्रारंब माँ P बराबर 4 Q छे लेवा मा आवेल होई तो क्या समय ना अनते बन्ने प्रक्रियको नी सांद्रता समान था से यह वो आपने प्पूइचो छे क्या समय बन्ने नी सांद्रता सर्खी था से जो आना उपर सी जा आपने केंग लोजिक दोड़ा उपर से सांद्रता हो तो आपने आपेली न थी तो जरा विचारों के धारों के आपने Q नी सांद्रता एक लेए लेए केटली लेह लरेये एक तो पी नी सांदरता केटली थाई विचारो वच्चे बराबर नी निशानी छे पनए या चार गुणाकार मा आपेलाज छे जो तमें क्यूनी सांदरता तरीके एक लेता हो तो पी नी सांदरता 4 गुणिया एक इटलेके 4 थासा समझाणू आ समी करण उपर थी लोजिकल छे के पी नी सांदरता क्यू करता चार गणी वधारे छे तो आपने यहां लखी सकीये छिए के पी नी सांदरता बराबर आपने लई सकीये छिए चार मोल अने क्यू नी सांदरता एक मोल लई सकीये छिए समझाणूं तमने असुत्र उपर थी याँ बनाऊता आवडवू जोई हवे आपने एम पूइचू छे क्या समय ना अंते बनने प्रक्रिये को नी सांद्रता समान था सा तो जरा वीचारो आपने क्या समय याँ चार मोल आपिया चे चार मोल आपियला चे चार मोल ना अडधा करो तो बे मोल थेगियो मतलब आ एक तीवन हफ थेगियो बे मोल ना अडधा करो तो एक मोल थेगियो चलो आट इवन हफ थेगियो तो हवे हूँ हम कई से कूछ उके एक मोल एक मोल थेगियो समझाणूं जमने क्यू चलो तो क्यू Q नी सरुवातनी सांद्रता आपड़े एक मोल नी देली छे तो क्या समय न अंते बनने नी सांद्रता समान था से तो एक रिखना विचारो तो आई या बे अर्धायुष्य समय केटलो छे पी नो अर्धायुष्य समय पाँच सेकंड छे वू आपने खबर अच्छे तो विचारो पाँच सेकंड अई या काई डी पन क्यू तो सरुवातनी सांद्रता छे एने पन एक स्टेप लेवू पड़ से तो जो क्यू नी सांद्रता तमें एक स्टेप लियो तो एक मोल नो आजी एक माती अढ़दू करो तो 0.5 मोल थसे के नी तो पी माणे एकस्यूली त्रोण अर्धायुष्या समय थसे त्रोण तबक का अढ़दा अर्धा अर्धा करवा पड़े औने जू अढ़दायुष्य समय प्रमाणे आपने 5-5 मिनीट गनी है 5 पाँ पाँच मिनीट 5 मि मिनिटर थे किटली थाइ पंदर मिनिट अन्टे विचारों Q , अभे QA पन कड़ एक स्टेप लीदे लुक्षै कै नहीं, 1,60 शामाई ? तो क्यों नो एक स्टेप नो अर्धायुष्य समय वितलो, जो रकममें पर लूचे, क्यों नो अर्धायुष्य समय पंदर मिनिट छे, स्वारी, मिनिट नथी, सेकेंड छे, पंदर, सेकेंड छे, तो जो बनने 15-15 सेकेंड असांद्रता वो समान था है, समझाणू? तो क्या समय ना अंते बनने प्रक्रियकों नी सांद्रता इकोल थे, समान थे तुँ एम कही से कूछू आहियां 15 सेकेंड नहीं यां 15 सेकेंड बनने माटे 15 सेकेंड आपनो जवाब ओप्शन बी आऊ से पूरे पूरू लोजिक वाडो दाखलों छे कोई समी करण, कोई सुत्रों ये काम नी लागे बस तमारू मगज काम लाग से, मगज अने थियरी भणेला होई ए समझाणू तमने आवी रिते आपने आप दाखलों पूरों करिये छिए तो आ आतो आपनो पेलनों MCQ, येना पची आपने MCQ गणवानू चालू राखिये चलो येना पची नों MCQ, वाचो बराबर फेक गणत्री करवानी होई ये वू लागे छे तो गणत्री करीने, जवाब लाववानों समी करण आप यू छे अन्ने आ समी करण N205 नों हम्मेसा प्रथम क्रमनूत समी करण होई आपने खबर जोवी जोई आगड़ आपने किटला बदा दाखला गए चलो येनों T1.5 दस मिनिट छे ये साइड मा लगता जे T1.5 दस मिनिट आपेलो छे N205 नों प्रारंपिक जथो 10 ग्राम हुए चलो आपने सरुवात नी सांद्रत आपी दी दी जए इटले के R0 आपने लखिये किटला 10 ग्राम तो 40 मिनिट ना अंते किटला ग्राम बाकी रेस है तो तमने लखो चे 40 मिनिट ना अंते किटला ग्राम बाकी रेस है अवे जो T1.5 ना रस्ता मा अब दू आवे छे इटले आदाखलो इजी बनी जासे T1.5 जुओ आपनो T1.5 दस मिनिट छे तो 10, 20, 30, 40 इना रस्ता मा चालिस आवी जाई छे समझाणू जो बराबर इतना समझो T1.5 दस मिनिट छे इनों मतलब एम थियो के अपड़ी पासे एक तबक को पूरो करो इना 10 मिनिट लागे बराबर एनी साथे बी जो तबक को पूरो करो पाचा 10 मिनिट लागे एवी दिते त्रीजों तबक को पूरो करो पाच्या दस मिनिट लागे टोटल समय केटलो चीओ दस, वीज, त्रीज आपड़े टोटल चालिस मिनिट करवाना चे तो हजी एक चोथों तबक को आपड़े करवा पड़ से एमा पड़ दस मिनिट समझाणू इन शोट अईया आपड़े चार वखत फोर टाइम्स टीवन हाफ करवा पड़ से समझाणू चालिस मिनिट करवा माटे तो वीचारो आपड़े सांधरता किटली घट से आपड़ी सांधरता सरूआतनी सांधरता तरीके दस ग्राम आपे लिछे चलो एक वखत कर सो टीवन हाफ तो दस ना अरधा 5 बीजी वखत 5 ना अरधा 2.5 त्रीजी वखत 2.5 ना अरधा 1.25 थाय जास है अने हजी एक वार 1.25 ना अरधा एटले 12 ना अरधा 6 एटले के 0.6 समधिंग थाय जास है तो आपनो फाइनल आंसर 0.6 सम्थिंग आउओ जोई ये जूओ ओप्शन छे ए 0.625 ग्राम चार वखत टीवन हाफ करो एटले 10-40 मिनिट मां कंवर्ड था से तमने 0.6 ग्राम बाकी रह से आउओ कही सकाई छे लोजिक उपरच छे कोई सुत्र आमा काम लागवानू नसी गणाई गियो होसे तो आवा दाखला मां अहीं आप ओड टीवन हाफ नी वाद करे ली छे तो बराबर रीते समझो औने जूओ केवी रीते आदाखलो सौल करी सका से ओके तो विचार जो रेडियो सक्रिय पदार्थना दस ग्राम छे एनो टीवन हाफ सो दिवस्ट छे आथी तेना वीस ग्राम नो टीवन हाफ केटलो विचार आव अख़ते टीवन हाफ आपने सोधवाना छे अन्या दस ना वीस ग्राम लिदेला छे तो मुट्टा भागे छ थोकरावो यहां अनुमान खोटू गड़ से पिला तमें वीचारो तमें सू जवाब लिधेलो छे तमारो जवाब 10 ग्राम ना सो तो 20 ग्राम ना किटला घणा बदाई बस सो लखेला से पड़ आ जवाब एक जेट तमें बराबर इतना जो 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 आ जवाब सो दीवस जाओ स यहू कें 100 दीवस ना 100 दीवस जच कें ग्राम तो अधरी दी दा भाई तमें सान्ते थी वीचारो तमारी पास है कि यूरेणियम ज़े और यूरेणियम ना घणा बदा जथा जथा ज़े मतलब यूरेणियम नो 500 किलो ग्राम जथे बराबर अन यहू वीचारों के यूरेण नानो एवो पाँच किलोग्राम नो यूरेनियम साइड मा काड़ी नाखो तो एनो और धायु शिय एटलोग थाई ये काई बदली नहीं जाई समझो छो एक ग्लास मा तमें पाणी लेई यो एक ग्लास मा तमें पाणी लेई यो यहनी सांद्रता 55.55 ये काई बदली नाखो तो एक ग्लास मा ती एक टीपू बाहर काड़ हो तो एनी सांद्रता एटली नेटली जरी है सांद्रता सरकीच चे कद नो जट्थो अलग अलग थाई तो केवानों मतलब ये जो जो किलो ग्राम के ग्राम वजन साथे टी वन हाफ ने कोई सबंध न थी समझाणू तो दस ग्राम वीस ग्राम तो एनी सांद्रता सोद्रस है आम बीजी रीते तमने समझावा जाओ तो रेडियो सक्रिय अपदार्थ ये प्रथम क्रमनी प्रक्रिया के वाई थाई के नहीं? प्रथम क्रमनी प्रक्रिया माटे आपड़े वू सामडेलू छे के टी वन हाफ नो सुत्रता से 0.693 यपोन के तो यहां एक रीतना सरुआतनी सांद्रता थी ये स्वतंत्र छे समझाणू? सरुआतनी सांद्रता येने कोई लागू पड़ से नहीं येनों मतलब ये दस ग्राम ना पांच ग्राम ना आठ ग्राम गमेडला ले लियो येनों समझ टी वन हाफ नो सो दीवसर्ज रेवानों छे बो समझ वाजे वी वाच्छा बधी थीयरी ना कॉंसेप्ट अब दा जो वाचे लावोई तो तमें अने टेकल करी सक्सो बराबर इते वाची ने तो आ लखी नाग जो बराबर हींट सहीत अपने आगडव दिये येना पच्छीनों MCQ वाचो अने इने सॉल करो जो टी वन हाफ ने रिलेटेड जा बधा MCQ छे प्रथम क्रम नी प्रक्रिया छे एनो टी वन हाफ इलेके अर्दाविश्च समय 30 सेकंड छे तो तेनो एक ना छेद मां 32 भाग पूरण थवा माटे लाग तो समय गिर लो बई पूरण थवा माटे नो समय तमने पूछे लो छ जो टी 0.5 एनो मतलब एक ना छेद मां 2 तो समझाई शे एनो मतलब सूंतियो पहला विचार जो के दाखला तरीके तमारी पासे सरुआतमा एक वो ए तो त्यार बाद एनो अर्दू थई जैसे एक ना छेद मां 2 हजी वीचारो आ तमारो प्रथम अर्धायुश्य दियो जो तमें अर्धायुश्य करवा जैसो तो एनो पर चेद मां 2 तो समझो जो जो 1ज़ानो अर्धा ना-चेद मां 2 तो आनो मतलब केटलो जा खेद उपर नो छेद नीचे आवी जाई तो 1 जह जो 1 जो 1 आज़ानो फन्वन चार चार तो जो तो आपने ये एकना चेदमा बत्रिस नो समय गाड़ो पूछी ओचे समझाड़ू तमने तो एना माटे केटली वखट टीवन हाफ माथी पसार था हूँ पेड़ू एक बे त्रोन चार अने पांच पांच वखट और अजुश्य करवा पेड़ा त्यारे तमें एक माथी एक ना छिदमा बत्री से पहुंची सको अपनी पासे टीवन या पाँच कर नाखो फाइव टाइम्स टीवन हाफ करी नाखो तो पाँच गुणिया त्रीज किटला था से पाँच तेरी पंदर एक सो पचास सेकेंड आपड़ो जवाब आववा नो छे तो आवी रिते आ जवाब छे एक सो पचास सेकेंड ओप्शन ए समझाईगी यू तो मस्ते वा टीवन हाफ ना दाखला हो छे आने आवी रिते बराबर समझी वीचारी ने गणवा लोजिक उपर कंटीन्यू चाले छे यह कोई पंड जहतना सुत्रनी मदद आपड़े लेता नथी समझाईगी यू चलो हजी आपड़े आगडवत्ता जईए चलो आ एक दा दाखलो लागे छे तो बराबरा दाखलाने सॉल करवानों प्रेत्न करो वाचो बराबर रिते और सॉल करो चलो तो प्रथम क्रम नी प्रक्रिया चे एक प्रक्रिया माते प्रक्रियक नी सरुआतनी सांदरता आटली चलो आपने सरुआतनी सांदरता येट लेके R0 आपी दिदो चे 0.05 फाइव मोलारिटी ओके 45 मिनिट पची तेनी सांदरता मा 0.015 जेटलो घटाडो था ही छे 45 मिनिट पची एड़े के T बराबर 45 मिनिट था से और 45 मिनिट पची अंतीम सांदरता केटली तो जो जो पहला 0.015 नहीं लगता ही है वाक्य वाचो पहला 0.015 जेटलो घटाडो था ही छे पहला हता केटला 0.05 यह माथी घटी गया केटला 0.015 बराबर आप बनने नी बाद बाकी करो तो तमने खबर पड़े के वही जा केटला ओके तो 0.05 माथी आप बाकी करवी पड़ से तो यह बाद बाकी करिये 0.05 माइनस 0.015 बराबर रितना जुओ तो आपड़ो जवाब हैं आपड़ने मड़े छे 0.035 RT बने 0.035 जिटलो मड़े छे चलो तो हवे आपड़े सूं करवानू छे आप रक्रियानो अर्ध अयुष्य समय T1 half find out करवानू छे तो एक रितना जुओ के अना रस्ता मा T1 half आवे छे के नहीं 0.05 एना अर्धा करो तो 0.025 थसे एना रस्ता मा तो आउतो नो थी एडले तमारे बीजा सुत्र वापरवा पड़ से प्रथम करवनी प्रक्रियाना घणा सुत्र छे तो आपड़े अर्धायुष्य समय सोध्वानो छे अर्धायुष्य समय नू सुत्र थसे 0.693 अपोन के तो आपड़े के नी वेल्यू पन जो से तो के नी वेल्यू आईयां आपड़े लखिये के नू सुत्र अलग थाई छे k बराबर 2.333 ना चेदमा t log r0 ना चेदमा rt आतो पूरे पूरो दाखलोज गणवो पड़ से समझानू जो r0 छे अपड़ी पासे rt पड़ छे औने t पड़ छे तो k मड़ी जाई अवे एक काम करी ना किये साथे साथे k नी किम्मत अपड़े आनी अंदर मुकी देए विचारो तो यहां के ने उंँ उपर लाऊ तो उँ आव उस्तुर लखी सकू k बराबर 0.693 ना चेदमा t1 1 1 अनी किम्मत आनी अंदर आपड़े मुकी देए तो t1 1 1 1 नी किम्मत केटली छे यहां सोरी T1.5 तो आपने सोधवानों छे तो जुओ बराबर उम्हों आवी रिते गणत्री करी सकूछू और यहां वो लखी सकूछू केनी जग्या ये 0.693 अपोन T1.5 बराबर 2.303 ना छेदमा T चलो समय आपड़ी पास है 45 मिनिट नो आपेलो छे 45 लोग R0 ना छेदमा Rt चलो R0 0.05 इना छेदमा Rt तरीके 0.05 छे अटलू थास है समझाणू तो गणत्री करो आपने T1.5 नी वेल्यू यहां मड़ी यह से करो बराबर रिते गणत्री तो सौथी पेला आपाजूनों एरिया आपड़े क्लियर करी नाखिये तो 2.330 भाग्या 45 करिया आपड़े तो मने मड़े छे 0.0502 पचिया लोग ना भागाकारनी वाद करिये तो 0.05 भाग्या 0.035 मने यहां मड़े छे लोग 1.48 आटलो मड़े छे तमारे आनो लोग जोओ अपड़ से लोगे रिधम्स माथी लोग टेबल माथी जोईलियो चवूद नो बेमा आठ लोगे रिधम्स बराबर रिते जोओ वह यह डाइरेकली जोओ छू और तमे डाइरेकली जोता नहीं तो जो वह लोग जोओ लोग एक पोइंट चार सोने अठिया विस नो तो मने मड़ से 0.5040 आएम नेम लखी नाखू चू और आणो लोग मड़े चे 0.5040 तमारे हवे आप बन्ने नो गुणाकार करवो पड़ से यह सामे नी साइड नी वेल्यू जेटलो थसे तो बराबर जोओ अब बन्ने नो गुणाकार आपड़े करी नाखिये 0.5040 गुणाकार मा 0.0502 आवी रित है तो मने यह मड़ से 0.00702 था यार इतना clear चलो पछी आब आजू सूओ तू 0.693 ना छेद मा T1 1.5 तो हवे तमारे T1 1.5 ने करता बनावानों छे T1 1.5 ने सामे नी साइड लई जाओ तो अंश मा भी जो से अने आ पड़ने सामे नी साइड लई जाओ तो छेद मा भी जो से तो आपड़े डाइरेक्ली यह भागा कारच करी ना किये छी 0.693 ना छेद मा आउसे 0.00702 मने मड़े छे 87.5 अने एनो एकम बराबर जोहिलियों रकमनी अंदर 87.5 मिनिट अपने टी वन हाफ मड़वानों छे तो जुओ एक रितना यह आंसर मने मड़े छे 87.42 जी आपड़ों नीयर बाइ आंसर कहवा से समझाई क्यों तमने तो बराबर रिते आवा दाखला हो गणो जोके आपने आगण NCIT मा आवा दाखला गणेला छे तमना सुत्रो याद हो आज जो यह तो हजी आपड़े आगण वत्सु आनी अंदर next दाखलो समझो बराबर रिते आने दाखलो गणो आनी ट्राई करो चलो सुच यहाद आखला मा जुओ एक रेडियो एक्टीव रेडियो एक्टीव इटले प्रथम करमनी प्रक्रिया को प्रक्रिया टीवन हाफ ना सर रेंज मा पांसो साइट आवे जह तीवन हाफ 146, 428, 432, 445 आवे जह राबर चार वकhत तीवन हाफ करो फोर टाइम्स तीवन हाफ त्या रहें 500 साइट थवो जो जो वीचारो जो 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 तो आपने एम की दूछे, एक ग्राम रेडियो एक्टिव तत्व खेटलू बाकी रहे से, तो इन शोट, आपने फोर टाइम्स टीवन हाफ करवो पड़ से, तो जो सरुआत मा दाखला तरीके, तमारी पासे एक ग्राम होई, एक वखट टीवन हाफ कर सो, तो 0.5 ग्राम थाई जासे, यहां जो एक ना छेद मा पेला छे, तो आपने एवी रीतेद लखिए, एक ना छेद मा बे ग्राम थाई जासे, एक ना छेद मा बे ग्राम मा थी, फरी थी टीवन हाफ करो, तो एक ना छेद मा बे, पाच्छो अर्दू थाई जासे, इटले एक ना छेद मा चार, फ एक ना छेदमा सो तो जूओ यहां एक रितना चार वकट टीवन हाफ करना ही खामें एक बे त्रोण अने चार तो फोर टाइमस टीवन हाफ ए आपनों पांसो साइट डिवस थासे अने अंते केटलों बाकी रेसे तो आपनों आंसर आउसे एक ना छेदमा सोड ग्राम समझाणू आवी रिते अपने आद दाखलो गणी सकिये चीए ओप्शन डी एक ना छेदमा सोड ग्राम खणा बदां एमसी क्यू आपने पांच छों एमसी क्यू आवा आवी या शे तो हवे आमा तमने कोई पन डाउट रेवू जो यह नहीं ओके चलो आ एमसी क्यू पर पू सूँ छे चलो प्रथम क्रमनी एक प्रक्रिया मा प्रक्रियक नी सांद्रता 0.08 थी घटी ने 0.04 थवा माटे जो जो भाई 0.08 घटी ने 0.04 तो भै आतो अड़दी थेगी कर नहीं अड़दी थाई तो हूं थाई अड़द आयूश्य समय चलो एना माटे किटलो समय लाइग समय लाइगो चे 2.31 गुणिया दसनी बेगाद मिनिट तो यह आपड़ो डायरेक्ली टी वन आप थसे तो ते प्रक्रिया नो वेग अचडांक केटलो थाई अब जो प्रथम क्रमनी प्रक्रिया तो सिंपली कई दिदेलू चे तो प्रथम क्रमनी प्रक्रिया ना वेग अच आमा तमें के ने करता बनावो तो टी वन हाफ चेदमा चाले हो जो से तो 0.693 ना चेदमा टी वन हाफ एडले के एक रिखना जुओ तो बस सो एकतरी सत था ही के नहीं 2.31 गुणिया दसनी बेगाद तमारे जहस्ट आनो भागाकार करवो पड़ से तो 0.693 भाग गया बस सो 31 आपने करिये जीए तो 0.03 मने मड़े ज़े 0.03 आपनो के था से समझाड़ू चलो तो हजी आनो यूनिट प्रथमक्रमनी प्रक्रियानो यूनिट हमें सा सेकेंड इन्वर्स वोई जो कि यह मिनिट आपे लो जे तो आपने लखुओ पड़ से यह मिनिट इन्वर्स तो 3 गुणिया दसनी माइनस 2 गात आवसे ने हाँ अनो जवाब आपडो आवे छे 3 गुणिया दसनी माइनस 2 गात मिनिट इन्वर्स आउ थाई छे और एकवपन अप्शन नत थी केम नत थी भई 2.31 दसनी वीस गात नहीं थाई नहीं थाई वेग चडांग छे विचारो विच भागाकार मां तो मिश्टेक नथी कही रही ना आपड़े एक मिनिट हुम फरी थी जोईलो 0.693 0.693 भागाकार मां 231 बराबर छे यहां जोवा मां मिश्टेक चे 0.003 आवे आपड़े 0.03 0.003 आवे तो 3 गुणिया दसनी माइनस 3 गात मिनिट इन्वर्स आवे तो पड़े यह प्रिंटिंग मिश्टेक तो के वीच पड़े कारण के जो तमे कदाच आने गणसो मिनिट इन्वर्स तो मोल प्रती लीटर तो नो जापो जोई है ने अनो एकम आपड़ो यूनिट सुन होई है तो पड़ा प्रिंटिंग मिश्टेक चके वाई कईनी ओप्शन डी आपड़े राखिया जिए जवा आप जोई लियो जो अने मिनिट इन्वर्स इनो एकम सुधारी लियो जो बराबर रिते थाई हो आपड़ो एमसी क्यू आ इना पछी जी आगडवादी है नेक्स प्रक्रियक एनी सांध्रता 0.01 लेता प्रक्रिया वेग आटलो थाई छे तो अर्ध आयुष्य समय किटलो थाई तमने वेग आई प्यो छे देखाई छे आपने अगाव भी डिसकस कही री के जयारे जयरे तमने वेग आपे ने त्यारे विकलन वेग समी गरण मुकी देवा अवे आनी अंदर किम्मत मुको जो अई या वेग केटलो आपियो छे बे गुणिया दसनी माइनस पांच गत बराबर के अवे आ एनी सांध्रता आपने लखवी पड़े चलो एनी सांध्रता जो आपनने आई पी छे 0.01 एटले के दसनी माइनस बे गत थाई के नहीं क्लियर दसनी माइनस बे गत ने अवे मुको सामे नी साइड तो दसनी प्लस बे गत थाई जा से तो बे गुणिया दसनी माइनस पांच वत्ता बे गत अट लो थिव माइनस पांच वत्ता बे इतले के माइनस त्रोण घात आपड़ो के थसे वेग अचडांक अने आ वेग अचडांक उपर थी आपने अरधाविश समय सोधी सग्ये जो यह प्रथम क्रम नी प्रक्रिया लखे ली चे तो प्रथम क्रम नी प्रक्रिया प्रथम क्रम प्रक्रिया म ते आनी अंदर तो 0.693 ना छेद मा आ लखू पड़ से आपड़े बे गुणियाद दसनी माइनस त्रण गात बे गुणियाद दसनी माइनस त्रण गात एडले के 0.002 थाई के नहीं करीना को भागा कर 0.693 भाग गया 0.002 346.5 आवे छे आपड़ो जवाब 346.5 अने आ सेमा जवाब आवे छे बराबर जोई लियो मोलर प्रती सेकेंड इटले के या सेकेंड यूनिट आवे छे सेकेंड आपड़ो जवाब थासे आपड़ो टीवन हाफ थावानो छे तो भई फरी थी है या लोचो मारे लो लागे छे 346.5 गुणियाद दसनी बे घट पाचो लहीं गुझे तो दसनी बे घट क्या थी है भी जो बराबर आपड़ी रितना तो आपड़े साचो जगेणों छे आपड़े तो आपड़ी रिते बराबर अच्छी है वही कई वांधों नहीं तो आ करना खिये आपड़ो जवाब आऊ से पने या आऊ जो यह नई एक वस्तू थाई जो तमें यह वेग नी जगे वेग तो तमारो जवाब आऊ आवी सके छे कईने आपड़े मां पड़ता न थी प्रिंटिंग मिस्टे का मां वधारे थाई चे तो आपड़े आवी रिते दाखलो गणियों और एनो जवाब आवे चे ओप्शन डी 346.5 सेकेंड नी अंदर ओके आपड़ो जवाब फाइनल आंस कहवास है एना पचीनों MCQ बराबर जोई लियो बस थोड़ा केवा MCQ आपड़े गणसू मौस्टोपली बद्धी पेटर आपड़ी पूरी थेगी चे तो जो आए MCQ मां प्रथमक्रमनी प्रक्रिया चे टी वन हाफ 10 मिनिट चे 0.08 मोलारीटी थी 0.01 मोलारीटी थवा माटे येनों समय तमने पूछियो चे तो आपने हम कही से किए 0.08 मोलारीटी ना रस्ता मा आवे चे के नहीं 0.08 मोलारीटी चलो एक वखत येनों अर्धायूश्य करो एटले येनों अर्धो थे जाए केटलो 0.04 थे जाए 2 जी वखत येनों अर्धो आयूश्य करो एटले 0.04 ना अर्धा 2 थे जाए 3 जी वखत अर्धायूश्य करो तो येनों पड़ अर्धो 0.01 थे जाए बराबर चे तो जो तमारे 0.08 मा दी 0.01 मा जाओ गोई तो केटली वखत 3 वखत अर्धायूश्य समय करवा पड़े एनों मतलब 3 टाइम्स T1.5 करवू पड़ से चलो तो आपड़ी पासे T1.5 ये आपेलो छे 10 मिनिट तो 10 मिनिट ने रिलेटेड आपड़े दाखलो गणी सकीए 3 गुनिया 10 मिनिट सिंपल एवू छे 30 मिनिट आपड़ो जवाब ये ओप्शन बी नी अंदर आपेलो छे समझाई क्यों मस्त हेवा MCQ छे पटाफट आवड़ी जएवा अपनने बस नोले जो हूँ जो एककेवी दी ते गणवाना चौलो तो आए MCQ ये पूरो थेगियो आगणवा दिये एना पछीना MCQ तरफ वाचो बराबर तो आए MCQ मा गणतरी तो आवड़ी है से पन खास नोंध करवा जेवू ए छे क्या MCQ ना जवाब LN मा आपेला छे तो तमें नोर्मल सुत्रवापरी नहीं सको आपने LN वाड़ाज सुत्रवापर वापड़ से जो ये N205 नों समीकरण हम्मेसा प्रथम क्रमनी प्रक्रिया वोई लखेलू पण छे पंदर मिनिट बाद चलो टी बराबर पंदर मिनिट आपने आपेला छे छुटा पड़ता ओटू नो कद 9 ml छे मतलब छुटा पड़ता ओटू नो कद 9 ml आर्टी तो नहीं कई सकाई एक मिनिट तो प्रक्रिया ना अंते तेनू कद 35 ml छे अने प्रक्रिया ना अंते 35 ml छे प्रक्रिया ना अंते अटले वो आर्टी लखी सको छू 35 तो प्रक्रिया नो वे गचडां किटलो थाई आ 9 ml नो लोजिक मारे करवू पड़ से एक एक मिनिट आपन नहीं एक मिनिट जो हो वे आ तमने कद ओटू नू आई पुछे पहला ध्यान थी सामरो आ प्रक्रिया छे इमा ओक्सीजन नीपच छे ओके तो पहला विचार जो तो एन्टू ओफाइव माथी ओक्सीजन मड़े जह पहली बात तो सरुवात मा तो ओक्सीजन जीरो हो से सरुवात मा अने सरुवात मा एन्टू ओफाइव केटलो जहे आपने खबर ना थी हवे आपने सुंकिदू 15 मिनिट पची चलो 15 मिनिट पची इटले आपनो आर टी सिचुएशन धही जाई 15 मिनिट बाद नू अंतीम तबग को 15 मिनिट बाद छुटा पड़ता ओटू नू कद 9 एमेल छे तो 15 मिनिट पची मने या 9 एमेल मड़े छे पेला हतू 0 अने येमा थी मड़े छे 9 एमेल चलो आ खबर पड़ी के पड़ आपने सुत्र नी अंदर प्रक्रियक नी सांद्रता मुकवानी होई छे निपद नी नी तो जो असुं की दूछे प्रक्रिया ना अंते तेनू कद पात्री से मेल थाई प्रक्रिया ना अंते एनो मतलब आखी प्रक्रिया पूरी थी जाई त्यारे एनू कद पात्री अफो प्रक्रिय एक पूरि थया बाद जो आनू कद 1.025 अंटिम कद 3.025 अंटिम अंटिम कद 5.025 अंटिम कद 3.025 अंटिम कद 5.025 अंटिम कद 3.025 lovers इसा और भी सग्या चीए मतलब आमा थी 9 ml घटेल हुए तो आपनो R0 35 ml थसे अन्ने Rt 35-9 35-9 एडले किटला थाई जोईलियो 9-26 ml के वासे तो जुओ हवे एन्ने related आपने वे गचडांक सोधुआनो किदेल हो छे तो वे गचडांक नू सुत्र आपने मुखिये वे गचडांक नू सुत्र आपने नोर्मल यावू लखिये ची ये 2.303 ना छेदमा T लोग R0 ना छेदमा Rt पण आपने ये लोग वाड़ू सुत्र ना थी लेवानू आपने LN वाड़ सुत्र लेवाना ची तो जो हुँआ ये लोग वाड़ू लेवाना चेदमा Rt थीरी मावीज गीँ तू हवे आनी अंदर किम्मत मुखो तो एकना चेदमा T चलो समय केटलो शे 15 मिनिट तो एकना चेदमा 15 आउसे LN आउसे R0 अपने किदू हैं 35 मेल लोजिक दोड़ावो भई पूरे पूरू अने Rt 26 मेल आपड़ू सुत्र थासे आपड़ू जवाब थासे एकना चेदमा 15 LN आ रियो 35 ना चेदमा 26 तो option D आपड़ू जवाब थावानो छे बराबर रितेया दाखलाने समझवानी कोशिश कर जो आवी रितेया ने गणी सकासे तो आ बद्दा MCQ आजे आपड़े या पूरा कहीरा त्रोंड लेक्चर थी कंटीन्यू आपड़े लेक्चर MCQ आटेंड करिया छे मौस्ट अपली बद्दा MCQ क्लियर थेगिया छे हवे आपड़े आना पछीना नेक्स्ट थीयरी उपर आगड़ वदसू थेंक्यू आपड़े लेक्चर भरवा माटे आज नो लेक्चर आपड़े या खतम करिये छीए हवे आपड़े नेक्स्ट लेक्चर माँ थीयरी आगड़ भणसू सक्रियकरन उर्जा तापमान नी असर ने रिलेटेड थेंक्यू